तो चलिए दोस्तों, मार्केट का एक्शन को समझते हैं और आने वाले दिनों में क्या संभावनाएँ बन रही है उसके बारे में चर्चा करते हैं, क्योंकि जो हम यहाँ पे चर्चा करते हैं वही चीज़ें होती है, क्योंकि हम चार्ट को समझने की कोशिश करते हैं कि चार्ट क्या कह रहा है। तो अभी देखिए निफ्टी का चार्ट क्या कह रहा है कि देखिए ये डेली चार्ट है और हमने पहले ही एक्सपेक्ट किया था कि यहाँ पे एक रेंज बनना चाहिए और देखिए वही हुआ है, रेंज बन गया है। अब हमारा एक ट्रेड बनेगा। रेंज का जो ट्रेड करने का तरीका था, सपोर्ट पे बाय, रेजिस्टेंस पे सेल, वो चीज़ अभी हम कर रहे थे। अब थोड़ा सा यहाँ पे कुछ अग्रेसिव ट्रेड्स भी बनेंगे, वो भी मैं आपको वीडियोस में डिस्कस करूँगा, जहाँ पे हीरो zero trade भी हो सकता है, तो उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे देखिए निफ्टी का चार्ट के साथ बैंक निफ्टी के डेली चार्ट को भी देखिए। इसमें क्या है कि इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया पे ये भी कंसोलिडेट कर रहा है और बार-बार ये अटेम्प्ट दोनों तरफ बना रहा है। और वही जो रेंज की मैंने बात की थी कि साइडवेज टू बुलिश मार्केट रहेगा, तो थोड़ा-थोड़ा बुलिश है मार्केट और मेनली एक रेंज में फंसा हुआ है। अब देखिए निफ्टी के डेली चार्ट में आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है कि यहाँ पे 20 डेज मूविंग एवरेज को इसने आज रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और पिछले दो दिन से हम कंटिन्यू आपको बाइंग के ट्रेड nifty banknifty में शेयर कर रहे थे, बट आज हमने शेयर नहीं किया। लॉजिक यही है कि यहाँ पे देखिए इस रेंज में अब क्या था कि एक्सट्रीम लेवल पे था, तो ब्रेकआउट के बाद या तो हम एंट्री करते या फिर वेट करते, और यहाँ पे वेट करते रह गए दिन भर और एक सेलिंग का अच्छा ट्रेड भी मिला। बाइंग साइड का अच्छा ट्रेड नहीं मिला बट सेलिंग का मिला, तो इसमें ऑप्शन सेलिंग किया। क्योंकि देखिए क्या होता है ना कि जब आपका व्यू बुलिश है या फिर कोई उस टाइप का व्यू है उसका अगेंस्ट में ट्रेड मिले तो कुछ क्वांटिटी के साथ कुछ हेजिंग के साथ अलग-अलग तरीके से उसको मैनेज करके ट्रेड करना पड़ता है। तो अभी वही चीज़ें चल रही है। अभी मार्केट में कोई क्लियर कट ट्रेंड नहीं है, वो कहाँ पे ट्रेंड आएगा वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। अब वन आवर के चार्ट पे हम चलते हैं, तो वहीं पे मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा। तो सीधे हम वन आवर के चार्ट पे चलते हैं। तो वन आवर का चार्ट मैं ओपन कर लेता हूँ निफ्टी का। अब देखिए निफ्टी का वन आवर के चार्ट में क्या है कि देखिए साइडवेज मूव में यहाँ पर एक आपका हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिखाई दे रहा है। ये हेड एंड शोल्डर आपको दिख रहा है, ये जो नीचे वाला है ये नेक लाइन है और ऊपर मैंने लाइन ऐसे ही इसी आराम से इसलिए खींच के रखा है ताकि आप इसको अच्छी तरह से समझ सके कि अगर ऊपर की तरफ भी ब्रेकआउट होता है तो अच्छा टारगेट मिलेगा, बट वो हमारा स्टॉप लॉस नहीं है। अगर हम यहाँ से सेल करते हैं तो नीचे की तरफ जो प्राइस है वो नीचे की तरफ कहाँ तक आ सकता है, तो ये जो रेंज है यहाँ का ब्रेकआउट होगा तो जो नीचे 17,800 है यहाँ तक का प्राइस आ सकता है और स्टॉप लॉस करंट लेवल से 60-70 पॉइंट ऊपर 18,100 के आसपास में आ रहा है, तो वहाँ तक का देखेंगे। उसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर से ये साइडवेज मूव में ही चला जाएगा और ऊपर की तरफ एक trending मूव जब ये ऊपर वाला रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तभी मिलेगा, उसके भी चांसेस कम लग रहे हैं। तो निफ्टी अभी पूरा रेंज में ही रहेगा, नीचे वाला रेंज थोड़ा सा 17,800 की तरफ शिफ्ट होने के चांसेस लग रहे हैं। इसके अलावा बैंक निफ्टी में अगर मैं बात करूं तो इसमें थोड़ा सा अच्छा सेटअप है, ये रेंज में तो है लेकिन ये trending हो सकता है। देखिए रेंज के निचले सिरे में ये जाएगा तो इसमें कोई खास ज़बरदस्त मूवमेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर वन आवर के चार्ट को आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक छोटा सा रेंज बना है, उसके बाद देखिए ऊपर जाने का अटेम्प्ट कर रहा है बार बार और नीचे भी अटेम्प्ट कर रहा है, बट दोनों तरफ से ये हो रहा है। तो वो यही चीज़ होती है परफेक्ट रेंज trading की आपको रेंज के निचले सिरे पे बाय करना है और ऊपर जो भी ऊपर वाला सिरा मिले वहाँ पे आपको सेल के करने के बारे में सोचना है। अब क्या है कि यहाँ से अगर रेंज का ब्रेकडाउन भी होता है तो फेल हो जाएगा, चांस ये है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो बैंक निफ्टी उतना ज़्यादा बेरिश नहीं है और ये बुलिश हो जाएगा, ये स्ट्रॉन्ग बुलिश हो जाएगा और इसमें हीरो zero trade भी मिलेगा। अब कब मिलेगा ये देखने वाली बात है। तो जब भी जो ऊपर वाला रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करेगा तो बैंक निफ्टी एक स्ट्रेट मूव ऊपर की तरफ देगा, जो कि एक बड़ा मूव होगा। ये जो पूरा रेंज है इसको आप नाप लीजिएगा, खुद से कैलकुलेट कर लीजिएगा, ये पूरा मूव एक फास्ट मूव दो से डेढ़ दो दिन के अंदर में दे सकता है। तो वहाँ पे options में ज़बरदस्त डबल ट्रिपल और चार गुना भी options हो जाएंगे। एक्सपायरी के दिन मूव मिलता तो काफ़ी अच्छा होता, बट एक्सपायरी कल है और कल यहाँ पर रेंज बॉन्ड ही रहने के चांसेस है। तो साइडवेज टू बेरिश ट्रेड करने की कोशिश करेंगे जब तक कि जो प्रीवियस स्विंग अठारह हज़ार एक सौ निफ्टी में और बैंक निफ्टी का ये जो प्रीवियस स्विंग है इसको नहीं निकाल देता है, तब तक इसमें हम अभी वेट एंड वॉच करेंगे।